दोस्तों, आज का ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है। अगर दोस्तों आपने कन्फर्म टिकट लिया हो या फिर वेटिंग में टिकट लिया हो या फिर अगर आपका आरएसी टिकट हो, चाहे तो दोस्तों आप काउंटर से टिकट लिए हो या फिर दोस्तों अगर आप ऑनलाइन भी ticket book किए हो और दोस्तों अगर आपका किसी भी स्थिति में टिकट है, तब दोस्तों ये वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा, क्योंकि दोस्तों हो सकता है आपके साथ बहुत बड़ा प्रॉब्लम हो सकता है अगर आपको यह जानकारियाँ नहीं रहे, और अगर आपको यह जानकारी रह सकती है तब दोस्तों यहाँ पर आपको बहुत हेल्प मिलेगी और दोस्तों यहाँ पर आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। सो दोस्तों बात कुछ ऐसा है कि अगर आपने कन्फर्म टिकट बुक करवा लिया है, चाहे वो दोस्तों ऑनलाइन हो या फिर दोस्तों काउंटर टिकट हो, तब भी दोस्तों कन्फर्म होने के बाद भी टिकट जो है ऑटोमेटिक वेटिंग लिस्ट चला जा रहा है। और दोस्तों जब उनका टिकट कन्फर्म हो जा रहा है तब दोस्तों वो रेल यात्री को पता चल जाता है कि अच्छा मेरा ticket PNR status check किए तो मेरा टिकट कंफर्म हो गया है। लेकिन दोस्तों क्या होता है, जब वो स्टेशन के लिए जाते हैं, जब वो ट्रेन पर चढ़ते हैं, उसके बाद दोस्तों करंट टेस्टर उसमें उनका बताता है कि आपका टिकट जो है वेटिंग लिस्ट में ही है। और दोस्तों वो लोग काफ़ी भयभीत हो जाते हैं कि मेरा टिकट तो कन्फर्म था लेकिन आखिरकार वेटिंग लिस्ट में कैसे आ गया। तो दोस्तों आखिरकार कन्फर्म से वेटिंग लिस्ट में ट्रेन टिकट कैसे चला गया। और दोस्तों एक और प्रॉब्लम होती है कि मान के चलिए आपने जो है Sleeper class में ticket book किया है और अगर आपने Sleeper class में कन्फर्म टिकट बुक किया है लेकिन ट्रेन चार्ट बनने के बाद क्या होता है, आपका वो टिकट स्लीपर से सेकेंड सीटिंग मतलब कि बैठने वाले जगह में चला जाता है। तब दोस्तों उन लोगों को तो पता रहता है कि अच्छा मेरा तो टिकट कन्फर्म मैंने बुक किया है और मेरा टिकट जो है Sleeper class में है, लेकिन दोस्तों उनका Sleeper class में नहीं बल्कि करंट स्टेटस जो है फाइनल वो चला जाता है सेकेंड सीटिंग में। सो दोस्तों ये प्रॉब्लम क्यों हो रही है, आखिरकार ये कन्फर्म टिकट से वेटिंग लिस्ट में क्यों चली जा रही है और आखिरकार ये Sleeper class से सेकेंड सीटिंग में क्यों हो रही है, और ये होने के बाद आपको क्या करना चाहिए, आप दोस्तों किस तरीके से अवेयर रह सकते हैं और सतर्क रह सकते हैं। सो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों अब तक क्या होता था कि अगर आप ऑनलाइन में वेटिंग टिकट बुक कर रहे हो, चाहे वो दोस्तों आप IRCTC की ऐप से कर रहे हो या फिर दोस्तों आप IRCTC की वेबसाइट से कर रहे हो, दोस्तों अगर आप ऑनलाइन में वेटिंग टिकट बुक करते थे तब दोस्तों यहाँ पर एक ऑप्शन आता था consider for auto upgradation. तो consider for auto upgradation का मुझे भली बात ही पता है, आप सभी को पता होगा। और अगर दोस्तों वेटिंग में टिकट बुक करते समय ये ऑप्शन पे टिक करते थे तब दोस्तों होता क्या था कि अगर ट्रेन चार्ट बनने के बाद मान के चलिए आपने Sleeper class में ticket book किया है और Sleeper class में सीट खाली नहीं है तब और 3.AC में खाली है सीट, तब आपका जो है क्लास अपग्रेड हो जाता है उच्च लेवल में, उच्च श्रेणी में, और आपका Sleeper class का जो टिकट है वो सीधे 3.AC में चला जाता है और आपको यहाँ पर इसके लिए आपको एक्स्ट्रा पैसा देने की ज़रूरत नहीं है। तो जितने प्राइस में Sleeper class में वेटिंग टिकट बुक किए थे और अगर ट्रेन चार्ट बनता है, ट्रेन चार्ट बनने के बाद आपका टिकट कन्फर्म पाया गया और वो कन्फर्म स्लीपर में नहीं बल्कि उच्च श्रेणी यानी कि 3.AC में कन्फर्म हुआ है, तब वो आपका जो है टिकट तो कन्फर्म हो ही गया है, उसके लिए आपको यहाँ पर एक्स्ट्रा पैसे भी नहीं देने हैं। मतलब कि जितना प्राइस आपका स्लीपर का था उसी प्राइस में वो 3.AC में आपका टिकट कन्फर्म हो गया है। अब तक तो दोस्तों ये बिल्कुल ठीक था और आप दोस्तों यहाँ पर काफ़ी खुशी होते थे और फ़ायदा भी उठाते रहते थे कि अच्छा मेरा टिकट जो है Sleeper class में था और यहाँ पर मेरे को 3.AC में कन्फर्म हो गया है उतना ही पैसा में। लेकिन दोस्तों पिछले कुछ दिनों से यह हो रहा है कि आपने मान के चलिए Sleeper class में ticket book किया है और ट्रेन चार्ट बनने के बाद जो है आपका वो टिकट जो है चला गया है सेकेंड सीटिंग में। दोस्तों ऐसा क्यों हो रहा है? सबसे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि ट्रेन चार्ट जो है दो बार बनता है।
एक ट्रेन चार्ट बनता है ट्रेन खुलने के चार घंटे पहले नॉर्मली, और एक और फाइनल चार्ट बनता है दोस्तों। हालांकि चार घंटे जो पहले बनता है वो भी फाइनल चार्ट ही होता है, लेकिन उसके बाद एक आधा घंटा पहले बनता है। अगर करेंट अवेलेबिलिटी के नाम से कभी-कभी सीट जाना जाता है, तब दोस्तों वो सीट मैनेजमेंट करने के लिए एक फाइनल चार्ट बनता है आधा घंटा पहले। दोस्तों आधा घंटा पहले जब चार्ट बनता है तब दोस्तों यहाँ पर काफ़ी सारे लोगों का यह प्रॉब्लम हुआ कि जब चार घंटा पहले चार्ट बना तब तो वेटिंग में जिनका टिकट था उनका कन्फर्म बताया गया, लेकिन अब वो लोग तो सोच लिए कि मेरा टिकट जो है कन्फर्म है। उसके बाद जब वो आधा घंटा पहले चार्ट बना तब उनका जो है कन्फर्म टिकट भी वेटिंग में बता दिया गया। या फिर आप मान सकते हैं कि चार घंटा पहले चार्ट बना और अगर उनका Sleeper class में कन्फर्म टिकट था पहले से ही, तब तो उनका चार्ट बने या फिर ना बने कोई दिक्कत नहीं, चूँकि वो तो कन्फर्म ही टिकट शुरू से बुक किए हुए हैं। लेकिन फाइनली यहाँ पर क्या होता है कि आधा घंटा पहले जब चार्ट बन रहे हैं तब उनका Sleeper class से टिकट जो है वो डी ग्रेड होकर के चला गया है सेकेंड सीटिंग में। मतलब दोस्तों अगर Indian railway कोई भी टिकट को अपग्रेड कर रही है तो कोई टिकट को डिग्रेड भी कर रही है। आखिरकार दोस्तों डिग्रेड क्यों कर रही है? दोस्तों यहाँ पर बात आपको मैं बता देता हूँ कि जब भी कोई ट्रेन में कोच हटाया जाता है, एक बोगी हटाया जाता है, मान के चलिए कि Sleeper class में सब लोगों ने कन्फर्म टिकट बुक किया था और किसी कारणवश एक कोच वहाँ से उस ट्रेन से हटाया गया, तब दोस्तों वो सारा जो है Sleeper class का टिकट वो लोग जो है वो लोग को डिग्रेड कर करके सेकेंड सीटिंग में कर दिए जाते हैं। तो दोस्तों यही कारण है Indian railway का कि वो सारा स्लीपर टिकट को डिग्रेड कर करके यहाँ पर कहाँ पर कर दिया गया है सेकंड सीटिंग। तो दोस्तों आप सभी को ये अपडेट कैसा लगा और दोस्तों नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइए। दोस्तों ये अपडेट जो है मेरे को थोड़ा सा बुरा लगा, लेकिन दोस्तों क्या है कि अगर किसी चीज़ का बेनिफिट Indian railway हमें देती है और हम खुश होते हैं, तब दोस्तों किसी चीज़ का दुख जो है हम ही लोग को ही दी जाएगी और किसको दी जाएगी, तो दोस्तों उसका दुख भी हम ही लोग को सहना पड़ सकता है। फाइनली आप सभी से रिक्वेस्ट है कि अगर आपने चाहे वो काउंटर से टिकट बुक किया हो या फिर ऑनलाइन में टिकट बुक किया हो, और अगर आपका टिकट कन्फर्म हो गया है तो ट्रेन चार्ट बनने के बाद आप लोग एक बार ज़रूर स्टेटस चेक कर लें। करेंट स्टेटस घर से जब चलें रवाना के लिए तब आप लोग एक बार ज़रूर करेंट स्टेटस चेक करें कि आपका टिकट का करेंट स्टेटस, करेंट स्थिति क्या है। या फिर आधा घंटा पहले भी एक ट्रेन चार्ट बनता है तो आप लोग जब ट्रेन में हो या फिर जब आप ट्रेन में चढ़ रहे हो तब आप लोग एक बार ज़रूर अपना करेंट स्टेटस चेक कर लें उस ट्रेन का, उस आप टिकट का आपको ज़रूर करेंट स्टेटस चेक कर लेना है कि आपका टिकट फाइनल क्या पोजीशन में है। तब दोस्तों यहाँ पर आपको किसी भी तरीके का प्रॉब्लम नहीं होने वाला है। सो दोस्तों ये प्रॉब्लम काफ़ी सारे लोगों के पास हुई थी, मेरे को सब मैसेज किए थे। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में बस इतना ही, और अगर आपको दोस्तों यह जानकारी नहीं थी तो जान, जान गए होंगे तो दोस्तों प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चलिए फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में नए जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।